Hello everyone, welcome back to the Saamajik Guru channel. आज हम करने जा रहे हैं class 8th के Social Studies का Model Test Paper जो कि PSEB ने इशू किया है। ठीक है, तो हम सबसे पहले जो है क्वेश्चन पेपर देख लेते हैं कि क्या है। आपको जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको 2 आवर्स का टाइमिंग मिलेगा उसमें, और टोटल जो पेपर है आपका वो 40 मार्क्स का होगा। ठीक है, सेक्शन 1 में आपको 3 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन जो है वो 1 मार्क का होगा और आपने आंसर जो है वो 1 वर्ड या 1 सेंटेंस में देना है। ठीक है, नेक्स्ट जो सेक्शन 2 है उसमें 10 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन जो है वो 2 मार्क्स के होंगे और इसमें आपने आंसर जो है वो 25 टू 30 वर्ड्स के बीच में देना है। नेक्स्ट जो सेक्शन है आपका थर्ड, इसके अंदर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। ठीक है, टोटल 5 क्वेश्चंस जो है वो गिवन है और हर क्वेश्चन जो है वो 3 मार्क्स का होगा। इसके बाद सेक्शन 4 जो है वो सोर्स बेस्ड क्वेश्चन है, आपके बुक से कोई भी पैराग्राफ लिया जा सकता है और उसके बेसिस पर जो है वो आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे, 3 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और हर क्वेश्चन जो है वो 1 मार्क्स का होगा। ठीक है, तो जैसे आप लोग इंग्लिश में अनसीन पैसेज करते हो ना, उसी तरीके से आंसर जो है वो आपको इसी पैसेज के अंदर मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद जो सेक्शन 5 है उसमें आपने जो है वो मैप में मार्क करना है जो भी चीजें दी जाएंगी और इसमें जो है आपने 5 जो है वो चीजें फिल करनी है मैप में और हर जो आप कह सकते हो कि, अ, हर पॉइंट जो है वो एक एक मार्क्स का है। ठीक है, तो अब आइए हम क्वेश्चन पेपर जो है उसको सॉल्व करते हैं। सबसे पहले सेक्शन 1 देख लेते हैं कि नेचुरल डिजास्टर जो है वो क्या है। ठीक है, तो नेचुरल डिजास्टर जो है is a natural event such as flood, earthquake और hurricanes that causes great damage और loss of life. Natural disaster जो है वो नेचुरल इवेंट है, ठीक है, प्रकृति द्वारा पैदा होती है और इससे काफी ज्यादा जो है वो नुकसान होता है जान और माल दोनों का, जैसे कि बाढ़ हो गया, अर्थक्वेक हो गया या ह्यूरिकेन हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारा जो फर्स्ट प्रेसिडेंट इंडिया का था वो कौन थे। ठीक है, तो वो थे रा-, मिस्टर राजेंद्र प्रसाद। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि how many members are nominated by the president in Rajya Sabha. जो राज्यसभा में प्रेसिडेंट जो है वो कितने मेंबर्स को मनोनीत करता है, तो ये 12 मेंबर्स होते हैं जिसको कि नॉमिनेट करता है प्रेसिडेंट राज्यसभा में। सेक्शन 2, इसमें आपने 10 क्वेश्चन जो है, जितने भी क्वेश्चंस दिए हैं, ठीक है, सेक्शन 2 में आपको 10 क्वेश्चंस दिए जाएंगे और सारे क्वेश्चन जो है वो आपने अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन 2 मार्क्स का होगा। Where do iron ore is found in India? Iron ore जो है वो इंडिया में कहाँ पर मिलता है? तो आयरन ओर इंडिया में बिहार में सिंहभूम में मिलता है, उड़ीसा में मयूरभंज में मिलता है, छत्तीसगढ़ में दुर्ग और बस्तर में, कर्नाटका में बिलारी और धरवर में।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by earthquake? आप भूचाल या भूकंप से क्या समझते हो? An earthquake is the sudden movement और trembling of the earth tectonic plate. तो जब धरती की जो टेक्टोनिक प्लेट्स होती है, देखो हमारी धरती जो होती है उसमें 20 माइनर प्लेट्स होते हैं और 7 मेजर प्लेट्स होते हैं, ठीक है, ये टेक्टोनिक प्लेट्स होते हैं। जब इनमें अचानक से जो मूवमेंट होती है तो हमारी जो ग्राउंड है या अर्थ क्रस्ट है वो शेक हो जाता है, ठीक है, और इस शेक को ही हम अर्थक्वेक के नाम से जानते हैं। और इस शेकिंग की वजह से बिल्डिंग्स वगैरह जो है वो टूट जाती है, तबाह हो जाता है और अर्थ सरफेस जो है वो टूटना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is a cyclone? Cyclone क्या है? By what other names is it called? और इसको किस किस नामों से जाना जाता है? The term cyclone is derive from the Greek word cyclos. तो ये जो साइक्लोन वर्ड है ये ग्रीक वर्ड साइक्लोस से लिया गया है, जिसका मतलब होता है क्वाइलिंग ऑफ द स्नेक, ठीक है, जैसे स्नेक क्वाइल करके रहता है ना, गोल गोल घूम कर, उसी तरीके से जो है साइक्लोन होता है। Cyclones are violent wind system with a wind velocity of more than 63 kilometre per hour. तो यहाँ पे साइक्लोन जो है वो काफी तेज हवा होती है, ठीक है, और इसकी स्पीड जो है वो 63 किलोमीटर पर आवर से ज्यादा की होती है, ठीक है। और these are called hurricanes in North America. North America में इसको ह्यूरिकेन्स कहा जाता है, साउथ ईस्ट एशिया में इसे टाइफून नाम से बुलाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write down the two effects of western education system. तो वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम के दो अफेक्ट जो है वो बताने हैं कि क्या प्रभाव पड़ा उसका। तो most of the people remain illiterate due to expensive education system, क्योंकि ये जो एजुकेशन सिस्टम अपनाई गई थी वेस्टर्न एजुकेशन सिस्टम वो बहुत ज्यादा महँगी थी, तो ज्यादा लोग जो है वो अनपढ़ रह गए, ठीक है। दूसरा कि spread of western education helped in eradication of superstitions from India. अब जो लोग पढ़ लिख गए तो जो अंधविश्वास में भारत पुराने टाइम में बहुत ज्यादा अंधविश्वासों में घिरा हुआ था, तो वो चीजें जो है वो दूर होनी शुरू हो गई। When and due to whose efforts the sati system was declared illegal? किसकी कोशिशों से और कब जो सती सिस्टम था उसको इलीगल घोषित किया गया? तो सती सिस्टम जो was declared as illegal by Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ने जो है इसे इलीगल घोषित कर दिया था, ठीक है। कब घोषित किया था? 1829 एडी में। किस वजह से? क्योंकि राजा राम मोहन रॉय जो है वो इसके लिए कोशिश कर रहे थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write down why Veeresalingam is called the prophet of modern Andhra Pradesh. तो वीर सलिंगम को प्रॉफिट जो है वो आंध्र प्रदेश का, आज के आंध्र प्रदेश का प्रॉफिट क्यों बोला जाता है? तो Veeresalingam was a great social reformer of Andhra Pradesh. वो जो है वो समाज सुधारक थे, ठीक है, आंध्र प्रदेश के। He was not only a social reformer but a great scholar as well. तो वो न सिर्फ जो है कह सकते हो कि सुधारक थे, समाज सुधारक थे, बल्कि बहुत बड़े विद्वान भी थे। उन्होंने अपनी सारी जिंदगी जो है वो सोशल सर्विसेज में दे दी, लोगों की भलाई के लिए काम किया, ठीक है, और यहाँ तक कि शेड्यूल्ड कास्ट के जो लोग होते हैं उनकी भलाई के लिए काम किया, और इसी वजह से जो है वो उन्हें आंध्र प्रदेश में प्रॉफिट नाम से जाना जाता है, या कह सकते हो कि आंध्र प्रदेश का प्रॉफिट बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what do you mean by colonialism, कि आप इससे जो है वो क्या समझते हैं। कॉलोनियलिज्म क्या होता है कि इस control of one country over the other, एक कंट्री दूसरे कंट्री पर कंट्रोल करती है from political, economic and social point of view. तो कंप्लीटली आप कह सकते हो कंट्रोल करती है या अपने अंदर कह सकते हो ले लेती है, स्लेव बना लेती है, गुलाम बना लेती है, ठीक है। It is a practice by which a powerful country directly controls less powerful country. तो ये एक तरीके का जो है वो प्रैक्टिस है जिसमें कि जो पावरफुल कंट्री है, ताकतवर कंट्री होती है, वो अपने से कमजोर कंट्री को कंट्रोल करती है, ठीक है। और उसके रिसोर्सेज यानी कि जो उसके संसाधन है, जैसे कि जो उसके पास अगर पानी का संसाधन है, कोयला है, पेट्रोल है, तो उसका इस्तेमाल करती है ताकि वो अपनी पावर और अपना जो पैसा है उसको बढ़ा सके। Who are legal adviser? Legal adviser किसे कहा जाता है? Whichever lawyer takes up the case from the side of government is known as legal adviser. तो ऐसा कोई भी लॉयर जो गवर्नमेंट की साइड से केस जो है वो लेता है उसे लीगल एडवाइजर बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है what are civil cases? Civil cases क्या होते हैं? तो सिविल केसेस जो है वो जनरली पब्लिक से रिलेटेड होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, अगर उसका कोई हनन करता है, ठीक है, या मैरिज से रिलेटेड के जो है केस होते हैं, डाइवोर्स से, रेप से, या प्रॉपर्टी और लैंड डिस्प्यूट है, ठीक है, कि प्रॉपर्टी को लेकर लड़ाई झगड़ा है, तो वो सब सिविल केसेस की कैटेगरी में आ जाते हैं। तो आप कह सकते हो कि जो सिविल केसेस होता है वो पर्सनल लाइफ से बिलोंग करता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका how does illiteracy affect democracy. किस तरीके से जो इलिटरेसी मतलब अनपढ़ता, वो किस तरीके से डेमोक्रेसी यानी कि लोकतंत्र को प्रभावित करती है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इलिटरेसी होता क्या है, इलिटरेट हो किसे कहते हैं। अगर एक पर्सन जो है वो पढ़ने, पढ़ नहीं सकता या लिख नहीं सकता तो उसे इलिटरेट नाम से बुलाया जाता है, ठीक है, या हम कहते हैं कि इलिटरेट है, वो अनपढ़ है। Illiteracy is one of the biggest curse for democracy because, तो जो अनपढ़ता है वो किसी भी डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए एक बहुत बड़ा अभिशाप है। क्यों? It is the root cause of social inequalities. तो सामाजिक असमानता जो है उसका, उसका जो है, अब लोग कब करेंगे सामाजिक असमानता? जब लोग अनपढ़ होंगे, है ना, कि ये नीची जाति का है, ये जो है वो ऊपर, मतलब ऊपर की जाति का है, ठीक है, या काला है या गोरा है, किसी भी तरीके का इनइक्वालिटी जो है वो अनपढ़ता के कारण होता है। It is an obstacle in the formation of public opinion. अब लोगों को पब्लिक ओपिनियन जो है ये लोग नहीं बना पाएंगे, ये रुकावट जो है उनकी, अगर वो पढ़े लिखे होंगे तो अपना ओपिनियन अच्छे से बना पाएंगे, ठीक है, चीजों के नेगेटिव पॉजिटिव दोनों अफेक्ट देख पाएंगे, ठीक है। लेकिन अब क्योंकि ये इलिटरेट है तो ये इस, जिस तरीके से पढ़ा लिखा इंसान सोचता है उस तरीके से नहीं सोच सकते। Illiterate people can easily be deviated on a wrong path. जो अनपढ़ लोग होते हैं उनको इजीली गलत रास्ते पर ले जाया जा सकता है।
नेक्स्ट है illiterate people are unable to properly use their right to vote. जो इलिटरेट पीपल होते हैं वो अपने वोट का अधिकार जो है वो प्रॉपरली यूज नहीं कर पाते, ठीक है। पैसों में या तो अपना वोट जो है वो बेच देते, उन्हें वोट की अहमियत नहीं पता कि उनका एक वोट जो है वो क्या कर सकता है या आप कह सकते हो कि देश में कितना बदलाव ला सकता है। नेक्स्ट आ जाता है आपका सेक्शन थर्ड, जिसमें कि थ्री क्वेश्चंस जो है आपने अटेम्प्ट करने हैं और हर क्वेश्चन जो है वो थ्री मार्क्स का है। Write a note on cotton production in Punjab. Cotton production जो है पंजाब में उसके ऊपर एक नोट लिखना है, ठीक है। तो पंजाब और हरियाणा दोनों मिलकर जो है वो 25% पूरे मतलब इंडिया में जितना भी कॉटन प्रोड्यूस होता है उसका 25% कॉटन जो है ये प्रोड्यूस करता है। जो मेजर प्रोड्यूसर है कॉटन का वो है फिरोजपुर और संगरूर डिस्ट्रिक्ट। बीटी कॉटन जो है वो बहुत ही अच्छा जो अच्छे से जो है वो पंजाब में ग्रो किया जाता है। मालवा रीजन जो है उसको व्हाइट गोल्ड के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि वहां पे जो है वो कॉटन अच्छे तरीके से उगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है write about the protection of tea and coffee plant, कि चाय और कॉफी के प्लांट जो है उनको किस तरीके से प्रोटेक्ट किया जाता है, यानी कि बचाव किया जाता है या बचाया जाता है। तो सबसे पहले हम लोग टी के बारे में देख लेते हैं। Tea plant are planted in cleared slope, ठीक है। तो ये एक स्लोप जो है वो बना दिया जाता है इसको उगाने के लिए, ताकि जो है that on well drained slope water should not stand in the roots of plant, ताकि जो पानी है वो इनके रूट पर खड़ा ना हो, ठीक है। अगर पानी खड़ा होगा उसके ऊपर तो रूट्स जो है वो खराब हो सकते हैं, सड़ सकती है। Fertilizers are use for growth of tea plant, fertilizers का यूज किया जाता है। Tea plants need pruning for its proper growth. Pruning क्या होता है? कटाई छटाई, ठीक है। तो जो टी का प्लांट है वो प्रॉपरली जो है वो ग्रो करे उसके लिए उसको प्रूनिंग करना जरूरी होता है। वैसे मोस्ट ऑफ द प्लांट्स को जो है वो प्रूनिंग करना जरूरी होता है ताकि उसकी ग्रोथ जो है वो प्रॉपरली होती रहे। नेक्स्ट आता है आपका coffee. Coffee saplings are grown in nursery and then transplanted in the field. तो कॉफी की जो सैपलिंग्स क्या होती है, जो छोटे छोटे प्लांट्स स्टार्टिंग लेवल पे जो होते हैं, ठीक है, वो उगना शुरू होते हैं तो वो नर्सरी में उगाए जाते हैं और उसके बाद इसे खेतों में लगाया जाता है, ट्रांसप्लांट किया जाता है। The plants required fertilizer, pruning and irrigation. इस प्लांट को भी फर्टिलाइजर की जरूरत होती है, प्रूनिंग यानी कटाई छटाई की जरूरत होती है और सिंचाई की जरूरत होती है। Sunny weather is required during growth. इसको इसको उगाने के लिए हमें सनी वेदर यानी कि अच्छी खासी धूप जो है वो चाहिए। The tree is pruned to keep it up to a height of eight feet. इस इसके ट्री जो है इसको जो है वो प्रून किया जाता है, कटाई छटाई की जाती है ताकि ये एट फीट तक बड़ा हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है what was Quit India movement? Bharat छोड़ो आंदोलन जो है वो क्या था? The British fought Second World War against Japan. तो जो ब्रिटिशर्स हैं, ठीक है, उन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है वो जापान के खिलाफ लड़ रहे थे। So Japan decided to attack India because India was under the British rule. तो जापान ने डिसाइड किया कि वो इंडिया पर अटैक करेगा क्योंकि इंडिया जो था वो ब्रिटिशर्स के अधीन था, ठीक है, उसको कंट्रोल कर रहा था।
Gandhi ji thought that if the British could left India then Japan would not attack India. तो गांधी जी ने सोचा कि अगर ब्रिटिशर्स जो है वो इंडिया को छोड़ दें तो जापान हम पर क्यों अटैक करेगा, जापान हम पर अटैक नहीं करेगा। तो ये सोच के साथ जो है उन्होंने क्विट इंडिया मूवमेंट जो है वो स्टार्ट किया 8 अगस्त 1942 को, ठीक है। तो अगले दिन जो है गवर्नमेंट ने गांधी जी और जो दूसरे कांग्रेस लीडर थे उनको अरेस्ट कर लिया। लोग इससे काफी ज्यादा गुस्सा हो गए, तो उन्होंने police station, government buildings, post office, railway station पे काफी ज्यादा जो है वो नुकसान पहुंचाया। गवर्नमेंट ने इस मूवमेंट को दबाने की कोशिश करी, ठीक है, लेकिन जो है but was unable to suppress the revolutionaries, लेकिन वो इन क्रांतिकारियों को जो है वो दबाने में जो है वो सक्षम नहीं हो पाए। नेक्स्ट क्वेश्चन है write down a note on communalism. हमने फाइव क्वेश्चंस सबके आंसर दिए हैं, लेकिन आपने सिर्फ थ्री अटेम्प्ट करने थे यहाँ पर, ठीक है। आपने कम्युनलिज्म से क्या समझते हो? तो कम्युनलिज्म जो होता है एक स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ लॉयल्टी है to the interest of one particular group, चाहे वो रिलीजन्स हो, एथिक्स हो, ठीक है, rather than to society as a whole, which can lead to extreme behavior or violence toward others. तो कम्युनलिज्म यानी कि सांप्रदायिकता, इसमें हम एक चाहे एक धर्म को लेकर जो है हम उस धर्म के लिए आप बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सेंस हो जाते हैं, लॉयल्टी मतलब उसके भरोसेमंद हो जाते हो काफी ज्यादा, तो जिसमें कि आप एक कंट्री के लेवल पर नहीं सोचते, कंप्लीट सोसाइटी के लिए फायदे की नहीं सोचते, आप उस धर्म को फायदा देने की सोचते हो सिर्फ, ठीक है। तो जिसकी वजह से क्या होता है, एक्सट्रीम बिहेवियर हो सकता है, बहुत ज्यादा जो है वो एग्रेसिव बिहेवियर भी हो सकता है, वायलेंस होता है, ठीक है। तो अब हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि इंडिया जो है वो सेक्युलर कंट्री है, यानी यहाँ पे सभी धर्म के लोग जो है वो साथ रहते हैं, ठीक है। People of different religion live here with different religious belief. Communal riots broke out frequently due to religious fundamentalism. अब आप देखोगे कि काफी बार जो होता है वो कम्युनल रायट्स जो है वो दंगे जो होते हैं, सांप्रदायिक दंगे, ठीक है, वो शुरू हो जाते हैं। हिंदू मुस्लिम की लड़ाई हो गई या किसी और धर्म की जो है किसी और धर्म के साथ लड़ाई हो गई। Many people are of the view that government should give special care to the interest of minorities. काफी ज्यादा लोग जो है वो इसके फेवर में है कि जो माइनॉरिटीज है उनको जो है सरकार को स्पेशल केयर देनी चाहिए, ठीक है, उन पे स्पेशल जो है वो ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है write down the composition of Indian parliament. Indian parliament जो है वो किस तरीके से कंपोज होता है यानी बनता है, उसके बारे में आपने लिखना है। तो इंडियन पार्लियामेंट जो है वो तीन चीजों से मिलकर बना है। सबसे पहले प्रेसिडेंट होता है, फिर लोकसभा और राज्यसभा, ठीक है। जो लोकसभा है उसको लोअर हाउस कहा जाता है और जो राज्यसभा है इसे अपर हाउस बोला जाता है। जो मेंबर है लोकसभा के वो डायरेक्टली जो है आप यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज यानी जो भी 18 ईयर्स से ऊपर का होगा वो वोट दे सकता है, ठीक।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है या हमारी वीडियो जो है आपके लिए किसी भी प्रकार से जो है वो हेल्पफुल है तो हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। तो आइए चैप्टर जो है वो कंटिन्यू करते हैं।
चुने जाते हैं, ठीक है। तो जो मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है वो लोकसभा की हो सकती है, यानी कि जो ज्यादा से ज्यादा संख्या इसमें हो सकती है वो है 552 और इसके दो मेंबर को जो है वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट, जबकि राज्यसभा में जो है सिर्फ 250 मेंबर्स होते हैं, जिसमें से 238 मेंबर्स जो है वो इलेक्ट होकर आते हैं, ठीक है, स्टेट और यूनियन टेरिटरी से, और 12 मेंबर्स जो है वो प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। नेक्स्ट जो है वो सेक्शन फोर है, जिसमें कि सोर्स बेस्ड क्वेश्चन, आपके बुक से कोई पैराग्राफ उठा के दे दिया जाएगा आपको, आपने उसको पढ़ के जो है वो आंसर करना है, ठीक है। तो जो हमें पैराग्राफ दिया गया था उसके, उससे जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है what was the motive of Bengal division, Bengal का जो डिवीजन हुआ उसका उद्देश्य क्या था। तो उसका उद्देश्य जो था हिंदू और मुस्लिम्स को डिवाइड करना था, ताकि जो है वो कम, जो नेशन पावर है, कंट्री की जो पावर है उसको कमजोर किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है which revolution took place in protest of Bengal division, कौन सी जो है वो रिवॉल्यूशन जो है बंगाल डिवीजन को प्रोटेस्ट करने के पर्पज से हुई थी। तो स्वदेशी मूवमेंट जो है वो स्टार्ट किया गया था, ठीक है, जिसमें कि जो देश में चीजें बनेगी सिर्फ उसी को यूज किया जाएगा, उसको जो है वो स्टार्ट किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है which groups were formed in Congress, कौन कौन से ग्रुप जो है वो बन गए थे। तो टू ग्रुप्स जो है वो बन गए थे, मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है, नरम दल और गरम दल में कांग्रेस जो है वो विभाजित हो गया था, या कह सकते हो बट गए थे। सेक्शन फाइव में आपको जो है वो मैप में जो है वो पॉइंट आउट करने हैं, ठीक है, iron ore, wheat, rice, tea, gold, manganese, mica, copper. तो अब एक मैप में अगर ये सारी चीजें आपको बताई जाएगी तो आपको, आपके लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग होगा, इसलिए मैं अलग-अलग मैप में ये चीजें आपको बता रही हूँ, ठीक है। आप कोई भी दो या तीन पॉइंट जो है वो याद रखने की कोशिश करना। जो आयरन ओर है, ठीक है, वो आपको इन जगहों पर मिलेगा। राइस एंड वीट, राइस जो है यहाँ पर जितने भी आप इस साइड जाओगे, ठीक है, ईस्ट साइड में वो सारा राइस यहाँ पर मिल जाएगा आपको। वीट जो है आपको पता है पंजाब, हरियाणा वीट के लिए स्पेशल है, ठीक है, आप उन ची-, उन चीजों को याद रखिए। नेक्स्ट है टी, तो यहाँ पर जो है वो ईस्ट साइड में है ना, तो यहाँ पर जो है वो असम की चाय आपको याद होगा, तो वहां पर जो है वो टी आपको मिल जाए। कोई भी दो से तीन पॉइंट याद रखो, आपके लिए सफिशिएंट है। नेक्स्ट गोल्ड, गोल्ड जो है वो देखो साउथ साइड में, साउथ साइड की आपने मैरिज देखी होगी, उसमें वो लोग काफी गोल्ड पहनते हैं। क्यों पहनते हैं? क्योंकि वहां पे गोल्ड होता ज्यादा है, ठीक है। तो आप ऐसे चीजों को याद रख सकते हो। तो यहाँ पे देखो गोल्ड जो है वो कहाँ कहाँ मिल रहा है हमें। नेक्स्ट है मिक्का, मिक्का जो है आप इसको याद रखना कि ये राजस्थान में काफी जगह जो है वो मिलता है, ठीक है। इसके बाद आ जाता है आपका कॉपर। कॉपर जो है वो आपको अरावली पर्वत के पास जो है वो काफी जगह जो है वो मिल रहा है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर जो है वो देखो कौन कौन से पॉइंट है, मध्य प्रदेश जो है उसमें भी मिल रहा है। मैंगनीज जो है वो भी जो है वो आपको राजस्थान में मिल जाएगा, गुजरात में मिल जाएगा, ठीक है। कोई भी दो से तीन पॉइंट याद रखो। आई होप ये सारा जो हमने Model Test Paper solve किया समझ में आ गया होगा। इन केस कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कीजिए, आपको रिप्लाई मिल जाएगा। Thank you very much.